तो अमिट टंडन टीवी इंडिस्ट्री के एक बड़े नाम है इन्होंने कई शोज में अपने काम से दमखम दिखाया है अब हाली में एक महीना पूरा हो गया सिधार शुकला को कहे हुए और उन्होंने इस मोके पर सिधार्थ को याद किया उन्होंने बताया कि कैसे सिधार्थ से उनकी मुलाकात हुई थी उन्होंने इसके लिए एक बहुत ही प्यारा सा ट्वीट किया है हलांकि उन्होंने ये चीज़ भी क्लियर की कि वो बहुत अच्छे से सिधार्थ को नहीं जानते थे कुछ एक आथ बार ही उनके साथ मुलाकात हुई थी लेकिन उन मुलाकात में ही जो इंप्रेशन सिधार्थ ने अमित पर डाला था उसके बारे में उन्होंने जिक्र किया तो अमित बताते हैं कि सिधार्थ और मैं एक ही जिम में जाया करते थे हमारी चार-पाच वार मुलाकात जरूर हुई होगी मेरी तरह ही वो भी जिम को लेकर काफी dedicated थे हम काफी ज़ादा weight मारते थे काफी जिम को लेकर excited रहते थे और यहीं हम दोनों में similarity हुआ करती थी अमित कहते हैं कि मैं उनकी काफी सारी चीजों को काफी admire करता हूँ उनकी एक चीज जो बहुत अच्छी मुझे लगती थी कि वो जैसे हैं वैसे ही बने रहते थे फिर चाहिए camera सामने हो या ना हो वो सबके साथ ऐसे ही बरताव करते थे जैसे वो real में है किसी के साथ कोई special treatment नहीं करते थे उनमें जो competition की spirit थी वो काफी strong थी हर बार हर चीज में वो आगे और अबबल रहने की कोशिश करते थे उनका ये मानना था कि आप मेरे लिए एक बार को set कीजिए और मैं उस बार से भी दस गुना उपर करके दिखाऊंगा तो ये उनमें competitive spirit थी जो काफी ज़्यदा strong थी इसके लाब अमित कहते हैं कि मैंने सिधार के साथ एक बार खाना भी खाया था हमने साथ में और उस समय उनके साथ बात करके ऐसा लगता है जैसे मानो कोई अपना पुराना दोस हो उनमें थोड़ा सा भी attitude नहीं है उनमें इतना भी इस चीज़ का attitude नहीं है कि वो इतने बड़े स्टार हैं बिग बॉस के विनर रहे चुके हैं फिल्मों में भी काम करना शुरू कर दिया था और तमाम चीज़ों में दिखते रहते हैं तो कही न कहीं सिधार्द को लेकर अमित वहीं कहते हैं जो बाकी लोग कहते हैं सिधार्द वाकी में एक बहुत ही real person थे वो ऐसे ही दिखते थे जैसे वो है ना ही वो किसी के लिए special को treatment करते थे और ना ही वो दिखावा करना पर सुन करते थे बहुती नेच्चुलिंसा